खुशी नगर उत्तर परदेश में इस्तित एक परमुक्ष तल है जो बहुत धर्म के लिए धार्मिक महत्व रखता है यह जगा बुद्ध भगवान के निर्वान सल के रूप में विख्यात है जहां उन्होंने अपने जीवन का अध्यात्मिक समापम किया था यह भगवान बुद्ध के परिनिर्वान सल के रूप में जाना जाता है बुद्ध ने यहीं महासमादी ली थी हिमाले की तराई में सित्खुशी नगर शांद वातावरन से गिरा हुआ एक खूपसूरत इत्यासिक स्तल है जो पूर्ण रूप से भारत में विचार करांती के जनक भवान बुद्ध को समर्पित है यहां आसपास गौतम बुद्ध से जुड़े कई साक्षे मौजूद हैं जो अब विश्परसित धार्मिक वा अध्यात्मिक केंद्र बन चुके हैं जिने देखने के लिए प्रेटगो का आवा गमन लगा रहता है दोस्तों खुशी नगर की यात्रा पूर खुशी नगर पहुझने के लिए आपको उत्तर प्र परतेश के देवर्या सदर railway स्टेशन पहुझना होगा जहां से आपको खुशी नगर के लिए बस मिल जाएगी जिसका किराय आपको 50 रुश पड़ेगा देवरिया से खुशी नगर की दूरी लगवक 30 किलोमेटर की है खुशी नगर वें अंतराश्टिय हवाय अड़्डा भी है जो खुशी नगर महा परिनिर्वाणा टेंपल से लगवक 6 किलोमेटर की दूरी पेशते थे यह हैं खुशी नगर का बस टॉप और हम सबसे पहले चलेंगे खुशी नगर के महापरी निर्वाना टेम्पल की और महापरी निर्वाना टेम्पल में एंट्री करने के लिए आपके पास अधार काड़ होना अनिवारे हैं अन्न था आपको टेम्पल में एंट्री नहीं दी जाएगी अब हम आ गये हैं महापरी निर्वारा स्टूप टेम्पल के गेट के पास अब हम कर आएंगे अपनी एंट्री भगवान गौतम बुद्ध का जन्व 483 इसा पूर्व तथा महापरी निर्वाराण 563 इसवी पूर्व में हुआ था बश्पन में उनको राजकुमार से दात के नाम से जाना जाता था बोध गरंथों के अनुसार गौतम बुद्ध के जन्व से 12 वर्ष पूर्वी एक रिशी ने भविश्यवानी की थी कि यह बच्चा या तो एक सर्व भूमिक सम्राट या महान रिशी बनेगा यह महा परिन्वारा टेंपल के स्टूप भवान बुद्ध के काल में यह स्तान महा जन्पदों में से एक था तब खुशी नगर पर मल राजाओं का शाशन था छटी शताबदी की शुरुवाती दोर में यहां भवान बुद्ध का आगमन हुआ बताया जाता है कि यहीं उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया जिसके बाद भवान बुद्ध ने महा परिन्वारा को प्राप्त किया खुशी नगर में वो धर्म के साथ सा जैन धर्म का भी महत्व बड़ा यहीं पर जैन धर्म के 24 वे तितनकर मावीर ने अपना अंतिम समय विदाया था यह परिन्वारा अस्तूप इस मंदिर में भवान बुद्ध की 6.1 मीटर उची मूर्ती लेटी भी मुद्रा में रखी है यह मूर्ती उस काल को दर्शाती है जब अस्सी वर्च की आयू में भवान बुद्ध ने अपने पार्तिव शरीर को छोड़ दिया था और सदा सदा के लिए जन्व और मिर्ट्यू के बंदन से मुक्त हो गए थे यानि उन्हें मोक्ष की प्राप्ती हो गई थी भवान बुद्ध की इस मूर्ती को लाल बलुवा पत्थर के एक ही तुकड़े से बनाय गया था इस मूर्ती में भवान को पच्चिन दिशा की तरफ देखते हुए दर्शाय गया है ये मुद्रा महापरी निर्वान के लिए सही मानी जाती है हाला की बुद्ध ने निर्मान पराप्त कर लिया था लेकिन उनके शरीर के अन्मोल अफशेशो को बुद्ध के पर्तीक के रूप में पूज़निये माना जाता था खुशी नगर के मल्लों ने एक विश्वियापी राजा चक्रवर्ती के अनुरूप समारों के साथ उनके शरीर का अंतिम संसकार किया अंतिम संसकार की चिता से उनके अफशेशों को इगतर कर उन्हें आड़ भागों में विवाजित किया गया भागवान बुद्ध की अस्तियां आप आज भी देख सकते हैं जो दिल्ली के राष्टे संग्राले में रखी है साथ उन्हें कपिल वस्तू अफशेश के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे बिहार के एक इस्तान जिसे कपिल वस्तू का प्राचिन शेर माना जाता है वहां से प्राप्त की गई थी महापरी निर्वान टेंपल का खुलने का समय सुबह 6 वजे से रात के 8 वजे तक है महापरी निर्वान टेंपल में प्रेटक इन कपड़ों पर अपनी प्रातना लिखते हैं चलिए दोस्तो महापरी निर्वान टेंपल से हम चलते हैं जैपनिस टेंपल की और जो महापरी निर्वान टेंपल के एक्तम समीप में है यह देखिए दोस्तो जैपनिस टेंपल जो की खुशी नगर का एक महतपूर टेंपल है बहवान बुद्ध का जपानी मंदिर खुलने का समय सुगा के 10 वजे से शाम के 5 वजे तक है इस मंदिर के परीसर में बिक्षुओं और धार्मिक वैक्तियों की प्रतिमाएं लगी वी हैं जो अध्यात्मिक वातवरन को बढ़ाती हैं आतूगा इशन ने इस मंदिर का निर्मान विश्व बोध संस्कृतिक संग द्वारा किया गया था जिसे जपानी राशाई द्वारा उदार पूर्बगवित कोशित किया गया था मंदिर में एक अनूठा गोलगार कक्ष है जिसमें भवान बुद्ध की सुन परतीमा है छवी को एक छोटे से गलास खिड़की के माध्यम से धीरे धीरे प्रकाशित किया जाता है जो इसे प्रेटकों के लिए एक सुन्द दृश्य बनाता है खुशी नगर के कुछ दिल्चफ प्रेटक आकरशन में से ये जैपनिस टेमपल भी है जापान से जापानी मंदिर अश्धातू या बोट की आडधातू की मूर्ती को खुशी नगर में पिछेदित किया गया था फिर अन्त में यहां आकर अकार दिया गया और वाके में जैपनिस टेमपल बहुत ही अद्बुद और बहुत ही सुन्दर है जो आपको खुशी नगर में एक बार आकर जरूर देखना चाहिए अब हम आगे हैं वेतनामी मंदिर जिसे चीनी मंदिर भी कहा जाता है यह खुशी नगर में बहुती सुन्दर मंदिर है प्रवान गौतम बुद गार जह मंदिर दो मंजिला बना हुआ है जिसमें ड्रैगन की शवियां दिखाई देती है और चीनी शैली में यह मंदिर बना हुआ है चलिए अब हम चलते हैं उपर की मंजिल में हमें यह देखने को मिलते हैं लाफिंग गुद्दा और उपर की मंजिल से यह मंदिर का द्रिश्य देखता है वेतनामी मंदिर उशी नगर और यह ड्रैगन देखे कितना सुंदर दिख रहा है और यह उपर की मंजिल में यह स्टैचू है जो स्वन प्रतिमाय नजर आती है वेतनामी टैम को ने चीनी मंदिर के परीसर में भवान बुद्द के चार महत्रों तीरस्तल हैं चली हम उन्हें देखते हैं यह रहे वो तीरस्तल लुम्बनी बोद गया खुशी नगर और सार्माद कि अगर में आपको ठहरने के लिए धरमशालाएं और होटल मिल जाएंगे इसमें होटल प्राइस होगा आपका एट हंडेड टू तू टू थाउजन रुपीज इसमें आपको एसी रूम और नॉन एसी रूम भी असानी से मिल जाएंगे और पुशी नगर में आपको धरमशालाएं भी मिल जाएंगी जिसका किराया आपको 500 रुपीज से 800 रुपीज तक पड़ेगा और खुशी नगर में ही बिरला मंदिर भी बना हुआ है जिसमें आपको धरमशाला भी मिल जाएगी अब हम आ गए हैं राम भार स्तूप में जो की महापरिनान टेंपल से देड़ किलिमेटर की दूरी पे स्तित है यह विशाल स्तूप 15 मीटर की उचाई तक खड़ा नजर आता है यह वह जगा है जहां भावान बुद्ध का धास अंसकार किया गया था प्राचिन बोध अभी लेखों में इसे मुकुट बंधन चैत्ते के नाम से निरुक्वित किया गया है खुशी नगर में राच के संग्राले भी है जिसका खुलने का समय मौर्णिंग में दस वजे से लेकर शाम के पांच वजे तक है हुआ है तो वाइद अब हम आया है खुशी नगर के राच के बोध संग्राले में चलिए मिरता संग्राले संग्राले में घुस्ता ही आपको सुंदर सा ये पार्क दिखेगा जिसके अंदर एक बड़ा सा कच्छुआ है पत्थर का और ये राच के संग्राले का एंट्री गेट राच के संग्राले की टिकट है 10 रुपे परतिवेक्ति और अगर आपको फोटो खैचनी है तो आपकी 20 रुपे की टिकट और लगेगी आप संग्राले में वीडियो नहीं बना सकते इस राज के बोस संग्राले में आपको स्टार्टिंग में आपको हमारे 17 सेनानियों की जलक दिखेगी और इसमें साथ ही साथ आपको मौरे काल की समय की मूर्तियां मिलेंगी और गुपत काल की और साथ ही साथ आपको 500 से 700 साल पुरानी मूर्तिया भी देखने को मिलेगी और भावान गौतम बुद्ध के जन्म से लेकर उनके महापरिनवान प्राप करने तक की बहुत सारी आपको तस्वीरे देखने को मिलेगी इस संग्राले में और खुशी नगर यातरा का आपका टूर वजड़ दो जनों का लगबख पड़ेगा आपको 6,000 रुपे जिसमें आपका आने आने करा रेल का किराया, होटल, एंड ट्रांस्पोर्ट और आपका खाना पीना शामिल है खुशी नगर में, किसी भी टेंपल में आप निशुन घूम सकते हैं याने आपकी एंट्री फ्री है, बस आपकी आइडिंटी आपके पास होनी चाहिए तो अगर आप सबको मेरा ये वलोग अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए